तो देखो इसके अंदर अगर तुम ये फिगर देख पा रहे हो, देखो ये है हमारे पास क्या है, ये था, ये आपका है field winding, और ये field winding देखो इस तरीके से करने के बाद ये गई है यहाँ पे, देन हमने इस पोल पे की है, देन ये पोल देखो Armature में जुड़ा हुआ है यहाँ पे, फिर हमने Armature करी और फिर यहाँ से armature winding बाहर निकाल दी। तो देखो एक ही वायर से सारी की सारी winding की है। आई होप ये चीज देख पा रहे होगे, ठीक है। इसको मैं अगर दूसरे तरीके से समझाऊं तो देखो यहाँ से winding शुरू हुई, ये इस तरीके से गई, देन सबसे पहले हमने पोल पे करी winding, पोल पे जब पोल पे winding पूरी हो गई देन उस winding को मैं Armature पे ले गया, Armature पे करी और Armature पे करने के बाद वही winding में बाहर ले आया, ठीक। तो यानी कि अगर मैं इसका डायग्राम बनाऊं ये किस तरीके से की गई होगी, तो देखो आपके पास एक है field winding, ठीक है, और एक है आपके पास armature winding. तो आपने क्या करा, इन दोनों को सीरीज में जोड़ दिया, ठीक। और सर्किट की बात कर लीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है सर्किट कैसे बना होता है। तो देखो मैंने बताया था ये आपके पास field winding थी, ठीक, और ये आपके पास field winding, ठीक, और इसका रेजिस्टेंस आरएफ, और एक आपके पास है armature winding, armature winding resistance का कितना है, इसका रेजिस्टेंस है आर ए, ठीक है। और यहाँ पे जुड़ा होता है जनरेटर, क्योंकि मैं जनरेटर की सर्किट बता रहा हूँ, आने वाले समय में मैं बताऊंगा, लास्ट में मैंने बता रखा है कि मोटर का सर्किट कैसे होगा। यहाँ पे ईजी यानी कि जनरेटर के वोल्टेज की बात करेंगे, जनरेटर सर्किट की, ठीक। तो अगर जनरेटर की बात कर ली जाए तो यहाँ पे एक होगा वोल्टेज जनरेटर होगा ईजी, ये ब्रशेज हो गए Armature के winding के, ठीक है। और ये हमारा है आउटपुट टर्मिनल, क्योंकि armature winding हमेशा ही आउटपुट टर्मिनल से जुड़ी होगी। इसके साथ क्या होगा, यहाँ पे series machine की बात कर रहे हैं तो ये कैसे जुड़े होंगे, ये जुड़ी होगी इस तरीके से सीरीज में, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक। अब देखो ये जो टर्मिनल तुम्हें आउटपुट में मिल रहा है ये ही तुम्हारा पूरा का पूरा सर्किट से जुड़ा हुआ है, यानी कि इसी टर्मिनल से आपकी field winding में जुड़ी हुई है। अगर मैं इस सर्किट को सिंप्लीफाई कर दूं, अगर सिंप्लीफाई करके बना दूं तो कैसा बनेगा, तो कुछ सर्किट इस तरीके से बनेगा। ये तुम्हारी आ गई field winding, इसी के बाद आ गई armature winding, देन आपका आ गया रोटर, रोटर मतलब जनरेटेड वोल्टेज ईजी, और ये ब्रशेज हो गए, और ये आ गया आउटपुट, ठीक। बहुत इंपॉर्टेंट, आउटपुट में मुझे वोल्टेज मिलेगा वीटी, करंट आएगा आईटी, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारा लगा होगा इस पूरे सर्किट में ये लगा होगा लोड, ये लोड लगा होगा जहाँ पे वीटी और आईटी मिल रहा है। अच्छा अगर करंट की बात कर ली जाए, बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो देखो ईजी ये क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव का ईजी बनेगा, यहाँ से करंट निकलेगा जो का जो कि होगा Armature करंट, वही करंट यहाँ पे जाएगा, यानी कि Armature करंट इक्वल हो जाएगा field winding के करंट में। field winding के अंदर मैं बता चुका हूँ, field winding जो होती है, field winding यानी कि एफ डब्ल्यू, उसके जो रेजिस्टेंस होता है वो होता है आर एफ, ठीक है, और करंट जो इसके अंदर फ्लो करता है वो होता है आई एफ, ठीक है। इसी तरीके से armature winding होती है, armature winding इसके अंदर जो करंट फ्लो करता है वो होता है आई ए, और जो रेजिस्टेंस होता है वो होता है आर ए, ठीक है। अब क्योंकि ये दोनों की सीरीज में लगे हुए हैं तो इसीलिए आई ए जो होगा वो आई एफ के बराबर हो जाएगा और वही होगा आई टी के बराबर। तो इसके जो यहाँ से यानी कि इसका सर्किट अगर तुम एनालाइज करोगे तो क्या क्या चीज़ें निकल के आई उसको जरा देख लेते हैं जल्दी से, ठीक है। कि ये अगर ये पूरा सर्किट तो सिंपल से एक चीज़ निकल के आई कि आई ए जो होगा वो इक्वल होगा field winding करंट के और वही इक्वल होगा टर्मिनल करंट के, ठीक है। एक तो ये इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन निकल के आया, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। दूसरा जो इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन निकल के आया वो निकल के आया वीटी का, यानी कि अगर इसकी बात की जाए वीटी की, तो अब देखो पहले जो सर्किट में जो वोल्टेज ड्रॉप होगा यानी कि जनरेटेड वोल्टेज ईजी, वो कहाँ कहाँ ड्रॉप होगा, तो एक तो इस वाइंडिंग के अक्रॉस ड्रॉप होगा, प्लस एक इस वाइंडिंग के अक्रॉस ड्रॉप होगा, यानी कि एक वोल्टेज ड्रॉप होगा आई ए आर ए का, प्लस एक वोल्टेज ड्रॉप होगा आई ए, सॉरी हाँ आई ए आर एफ का, ठीक है, और जो बचा हुआ वोल्टेज वो कितना जाएगा, वो बचेगा वी टी। तो अब तुम्हारे पास तीन वोल्टेज ड्रॉप है, क्लियर हो रहा है, दो वोल्टेज ड्रॉप हो जाएंगे, यानी कि आई ए आर ए और आई ए आर एफ, ये दो वोल्टेज ड्रॉप होंगे। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, इसको मैं मार्क कर देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लेना आप लोग। ये इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स बहुत ज़्यादा आते हैं, काफ़ी न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, और ये एक one of the important part बन जाता है। अच्छा, अगर बात करिए आउटपुट में जो मुझे वीटी मिलेगा, अगर तुमसे कहा जाए वो कितना मिलेगा, ठीक है, इसी, इसी कैलकुलेशन को सॉल्व करके, तो जो वीटी मिलेगा वो इक्वल टू होगा ईजी, यानी जितना जनरेट हुआ माइनस जितना ड्रॉप हो गया, और ड्रॉप कितना हुआ, आई ए कॉमन हो गया, R F plus R A. यही इक्वेशन को मैंने यहाँ पे इस तरीके से निकाल के रख दिया है, ठीक है। तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं, ठीक। तो I hope ये चीज़ समझ में आ गई होगी कैसे ये सीरीज में जुड़ी होती है और किस तरीके के सर्किट बनता है।